हेलो इस्टुडेंट्स वेलकम तू अलव यू और कैसे हैं आप लोग बढ़िया तो बच्चो आज की क्लास के क्या टॉपिक है शेरिंग एंड एक्सल फाइल तो चलिए आगे बढ़ते हैं क्लास में हम इन दिस सेक्शन वी लर्न हाओ तो शेयर अन एक्सल वर्क बोक विद मल्टिपल यूजर्स बाइ सेविंग इट तो आ लोकल नेटवर्क लोकेशन याद रखिएगा लोकल नेटवर्क लोकेशन वेर अधर पीपूल कैन एक्सेस एट एंड मेक एड़ेट्स वी कीप ट्रैक आ उसे अधर पीपूल क्या है अटा सेम टाइम एक्सेस भी कर सकते हैं और उसमें कुछ चेंजेस भी कर सकते हैं लेकिन आप उनके चेंजेस पर नजर भी रख सकते हैं और अगर आपकी रिक्वार्मेंट हो तो आप उसे एक्सेप्ट भी कर सकते हैं और उसे रिजेक्ट भी क कर सकते हैं किलियर है और बच्चों इसमें एक टॉपिक और है कि आप जो वर्क बुक शेयर किये हैं आप उसको प्रोटेक्ट भी कर सकते हैं और कैसे कर सकते हैं प्रोटेक्ट यह हैं पढ़ेंगे कल की क्लास में आज की क्लास में की देखते हैं कैसे वर्क बुक को शेयर करना यहां पर आपके सामने जो उपर हैं फाइल टाइब होंट इंसर्ट पेज ले आउट फर्मूला डेटा रिव्यू व्यू एंड डबलपर टाइब यहां पर देख रहे हैं चेंजेस ग्रूप में शेयर वर्क बुक को आपने क्लिक किया तो यहां पहले स्टेप रिव्यू टैब में चेंजेस ग्रूप में शेयर वर्क बुक को आपने क्लिक किया आपके सामने डायलॉग बॉक्स अपेर हो गया एडिटिंग में आप हैं अब देखिए यहां पर चेक requirement के अनुसार आप चेंज कर सकते हैं पहला क्या है कीप चेंजिस हिस्ट्री फॉर ठर्टी डेज आप इसको बढ़ा सकते हैं घड़ा सकते हैं हिस्ट्री ठीक है आप डीड करना चाहते हैं उसमें कुछ चेंज करना चाहते हैं अपडेट सेंजिस वेन फाइली सेट कब चाहते हैं 15 मिट में चाहते हैं या नहीं चाहते हैं या आटोमेटिकली चाहते हैं जो भी चाहते हैं आप अपनी रिक्वार्मेंट का रसम में कुछ चेंजिस कर सकते हैं तीक है अब फिर कहां करने वर्क बुक आईटी और हमने सेफ किया जैसे हमने सेफ कि आपको मालूम कैसे पढ़ेगा कि आपकी वर्क बुक सेर हो चुकी है देखिए उपर सबसे टॉप पे बुक आईटी सेर्ड आ गया ना लिख कि यह सेर्ड लिखके आ जाएगा तो उम्मीद करते हैं आपके समझ में आ गया होगा तो कल की किला जरूर करिएगा टेंट क्योंकि कल जो रहेगा कैसे आप इसे प्रोटेक्ट कर सकते हैं यानि नेक्स्ट वीडियो में ठीक है तो अपना ख्याल लग कि यह पढ़ते रहे हैं टेक केर आला फ्यू जैहिंद